कि बहुत सारे लोग फाइवर को एक 5 डॉलर की 10 डॉलर की मार्किट प्लेस समझते हैं मैं भी अपवर्ट पे काम करता हूं और मैं भी शुरू में ऐसा ही समझता था में अपने स्टूडेंट्स को शिखाने के लिए जाएं ऊपर से हट्के फाइवरपे पर प्रफायल बिनाई ringing किस तरह से कीब नहीं करते हैं सारा मुझे पता था मगर मैं इस पर बिलीव नहीं करता था कि मैं यह समझता था कि फाइवर के उपर हमेशा फाइव डॉलर और टैन डॉलर के की प्रॉजेक्स आपको मिलते हैं मगर जब मैंने स्टुडेंट्स के लिए परफाइल बनाई तो मैंने देखा कि मुझे काफी ज़्यादा महां पर मेसेजिस आना स्टार्ट हो गए थे और मैंने उनसे बात जब की तो मुझे अंदादा हुआ कि वह पांच डॉलर और दस डॉलर की पे कर रहे थे तो मैं क्यूंकि अपर के उपर काफी अच्छा चार्ज कर रहा था तो मैंने उस चीज को जो है ना बहतर नहीं समझा कि मैं फाइव डॉलर और टैन डॉलर के प्रोड़क्स करूं कि उन में ट्वंटी ओर आवर्स गईंसे ज्यादा इसे ज्यादा का टाइम लग सकता था तो मैं उन क्लाइंट्स को इग्नोर करता रहा और ना करता रहा कि मैं आप लोगों का प्रोडेक्स नहीं कर सकता सौरी आप किसी और को फाइंड आट कर लें क्यूंकि आपका बजट बहुत लोग है तो इस तरह से करते करते मैंने आल्मोस्ट कोई 10 से 12 क्लाइंट्स को तो एक बार यह हुआ कि वह एक बहुत ही छोटा काम मुझे मिला वह फाइव डॉलर में करना था दो से तीन मिनट लगने थे तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसको कर दूं क्यूंकि बहुत ही चोटा सा काम है फाइव डालर के अंदर मैं था कर दिया तो उसके बाद मैंने मैं जब भी कोई क्लाइंट आता मैं उसको हाई रेट देता रहा और जब मैं हाई रेट देता रहा तो उस अटोमेटिकली मुझे बड़े प्रोडेक्स मिलना भी स्टार्ट हो गए मुझे तीन हजार डॉलर का प्रोडेक्ट भी मिला और अभी जो इस वीडियो के अंदर में आप लोग साथ शेयर करने जा रहा हूं वह बैसिकली 2400 डॉलर का प्रोडेक्ट है तो मैं लाइव आपके शेयर करता हूं किस तरह से क्लाइंट आया और किस तरह से कनवर्सेशन हु और इवन सबसे बड़ी बात यह कि मैंने उसको डिरेक्ट भी किया बैसिकली वर्ट्टैप पर भी मैं उसके साथ बात करता रहा मगर फिर भी मैं इसको फाइवर पर ही हाइड कर वाऊंगा तो सारी कनवर्सेशन भी दिखाता हूं आपको सारी स्टोरी बिदाता हूं मगर उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फॉरन से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस चैनल के ऊपर में आप लोगों के लिए फ्रीलैंसिंग के रिलेटिड चीज़ें डिवेल तो एक साल में मैंने एक दो ही बायर्यक्वेस्ट की होंगी जो क्लाइंट है खुद ही गीग को देखके आया है और गीग को देखके आने के बाद यह मुझे बात करता रहा जब मैंने इसने करके हिग में ऐसने झालए तो इसने कहा कि मेरा जो बजट है कि ठीम आर थे बाद मेट सबभेगा में हidée 3500 डॉलर त्टो इस ने जब पूछा कि आपका कितना ए तो उसके बाद फिर मैंने इसको यह कहा कि मगर देखें यह एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जब मैंने थर्टी फाइव यूसडी पर कहा उससे पहले मैंने यह जरूर कहा है कि मैं आपको गरंटी दूँगा कि आपको 100% कॉलिटी और वर्किंग प्रॉड़क्ट मिलेगी और तो यह जरूर करने इसको बताता रहा है कि मैं प्रॉड़क्ट को कैसे बनाऊंगा और पिर उसके बाद इसने मुझे कहा कि मैं आपसे बात करना चाहता हूं तो मैंने इसके साथ नंबर भी शेयर किया ठीक है तो यहां पर मैंने उसको वहां पर एड कर दिया कि यहां पर मैंने उसको यह बता दिया कि मैं बेसिकली काम सिरफ यह करूंगा कि यह देखें इस सारी वर्टसएप के लेटिट कर्वर्सेशन हो रही है Google Drive for Word and WhatsApp for Chatbot SMS only phone call directs them to text emergency calls only SMS only Okay, so WhatsApp for our communication but this is fine too Okay, let's store everything on Google Drive Yes, WhatsApp your number but remember that Yes, what's your number but please remember I want to keep working on Fiverr ठीक है, यह मैंने उसको message कर दिया कि मैं basically आप इसा direct नहीं होंगा मैं आप conversation करने के लिए मैं ready हूँ, WhatsApp की ओपर कोई मसला नहीं है तो मगर आप काम मैं Fiverr पर करूँगा तो यह यहां पर एक बहुत important बात जो मैं आप लोगों को बाकी वीडियो में बताता रहता हूँ कि जहां पर client comfortable हो बात करने में, work करने में आपने वहीं पर comfortable हो जाना है इस client ने कहा कि मैं Google Drive पर comfortable हूँ तो मैंने कहा, okay, आप Google Drive पर काम कर लें और इसने कहा कि मैं WhatsApp पर बात करना चाहता हूँ, तो मैंने कहा है, ठीक है, आप WhatsApp का number ले लें अगर, यह मैंने client को comfort zone में रखा है, अगर मैं अपने आपको comfort zone में रखता तो maybe my favorite app में Skype है, मैं इसको कहता है, मेरा Skype का ID है, यहां पर आ जाओ तो इससे यह होना था, client के comfort zone, client को उसके comfort zone से निकाल के मैंने मैं अपने comfort zone में लेके आना था, maybe client के बाद Skype का account ना हो, Skype की app ना हो तो मैंने एक मुश्किल खड़ी कर दी client के लिए, कि पहले वो Skype download करे, फिर उसमे account create करे, फिर मुझे find करे, फिर मुझे call करे इसी तरह से वो comfortable था Google Drive में, अगर मैं comfortable हूँ Dropbox में मैं उसको कह सकता था कि यार मैं Google Drive में comfortable नहीं हूँ, मगर मैं Dropbox में comfortable हूँ, मगर ऐसा मैंने नहीं किया, क्यों नहीं किया, कि मैं client को उसकी comfort zone में रखना रह चाता हूँ, ना कि अपने आपको, तो यह बहुत important rule है, आप लोगोंने याद रखना है, और Skype, आप काफी लोग ड रूल्स की जो नहीं करते हैं, मतलब आप अगर नंबर दे भी रहे हैं, और उसी सूरत में दें या लें, जब client खुद कहे, और दूसरे नंबर पे उसके साथ ही mention कर दें कि मैं Fiverr पर ही work करूँगा, मगर अगर आप comfortable हैं, काम करना चाहते हैं directly, तो आप directly मैं आपको number होती रही है, और conversation के बाद फिर मैंने इसके साथ जो है वो deal done कर ली है कि हम 12 weeks के अंदर काम करेंगे, और 12 weeks काम करने के बाद मैं इसके साथ जो है वो product बना के साथ share करूँगा, यह देखे, hi Tom, can we make it 12 weeks, $200 per week, और total जो होगा, वो 2400 होगा, यह देखें, इसके बाद यह सारी conversation जो है, वो WhatsApp पे होती रही है, और WhatsApp पे होने के बाद फिर उसके बाद जो एक्रिमेंट हो गया, मैं इसको कह रहा हूँ कि I will send you, thank you so much, so can I go ahead and send you the buy request to you, send the buy request to you, तो अब मैं इसको buy request send करता हूँ, जब यह accept हो रहेगा, तब भी मैं आपको दिखाऊंगा, कि 2400 डॉलर का प्रोजेक्ट जो हो accept हो गया, अब मैं इसको यहाँ पर जाता हूँ, अब मैं देखे, फाइवर में आगया हूँ, फाइवर में आने के बाद मैं यहाँ पर एक buy request send करूँगा, क्लाइट को, तो buy request send करने के लिए सबसे पहले आपने create an offer के बटन के उपर click करना है, क्लिक करने के बाद आपने जो most relevant आपकी gig होगी वह आपने चूज कर लिए, जैसे मेरी most relevant gig जिसके उपर यह आया था, उसको मैं चूज करता हूँ, यहाँ आपर मैं लिखता हूँ, as discussed, I will develop this system according to the requirements in 2400 USD, maximum 12 weeks, यह मैंने description में इस विज़ा से mention कर दिया था कि लेटर और अगर कोई मसला बने, तो फॉरण से जो हैना वो मुझे, मैं sport के साथ बात कर सकूँ, यह total agreement इतना हुआ था, मैंने description में mention कर दिया था, फिर इसने accept किया था, तो यह total duration 12 weeks की रखी है और 200 dollars पर week पर मैंने agreement किया, कि आप मुझे 200 dollars पर week पे करेंगे और फिर उसके बाद जो है वो, आप create कर सकते हैं, यह देखे, तीन माइस रोदे एक product के अंदर हो सकते हैं, तो मैं यह करता हूँ कि one time delivery कर देता हूँ, और फिलहाल मैं इसको 24 नहीं करता, क्योंकि मैं week by week payment लोगा तो मैं 200 dollars कर देता हूँ, और फिर इसके बाद इसकी जो due date है, वो हम कर देते हैं, अगर एक्सेट कर लेगा, तो इसको अगर एक्सेट कर लेगा तो प्लिक करने के बाद यह ओफर जो है, वो live आएगा, तो इसको अगर accept कर लेगा, तो मैं इस पर काम start कर दूँगा, ठीक है, तो custom offer उसको मैंने send कर दी है, और message भी कर दी है, अगर जैसे ही इसको accept करेगा, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि उसने accept भी कर लिए, तो यह मैं आप लोगों को इस वर्जा से दिखा रहा हूँ कि Fiverr एक ऐसा platform है, जिस पे आप अपना rate खुद define करते हैं, अगर आप ऐसे clients के साथ काम करते हैं, जिस जो के आपको सिरफ $5 बे कर सकते हैं, तो आप हमेशा $5 ही लेंगे फिर, अगर आप यह चाहते हैं कि आप ज्यादा earn करें, तो आप अपना rate increase करें, it doesn't matter कि 10 customers आपके पास आते हैं, अगर आप उनको कहेंगे कि मेरा rate यह है, अगर मैं एक mobile app बना के देता हूँ, let's suppose $5,000 में, तो अगर कोई भी client आपके पास आता है, उसको आप reason देते हैं, properly convince कर पाते हैं, कि आप इसको जो है वो $5,000 में आप से क्यों बनवानी चाहिए, मतलब कुछ ना कुछ इसमें value add कर रहे हैं, यह आपका unique way है, यह आपका solution आपको आता है, तो फिर आपको वो $5,000 भी pay कर सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कि Fiverr के उपर आप इतनी बड़ी amount नहीं कर सकते हैं, बहुत बड़े-बड़े projects भी आप कर सकते हैं, यहां पर देखें, यह order place हो चुका है, तो the whole point behind this is that, कि मैं आप लोगों के साथ, जो यह सारी चीज़ मैंने इसमें से शेयर की है, ताकि आप लोगों को पटा चल सके, कि Fiverr सिरफ एक $5,000 का $10,000 का $15,000 का platform नहीं है, इसके उपर आप जितना चाहें अन कर सकते हैं, यह सिर अगर आप बड़े प्रोडेक्स जो हैं, वो सो डॉलर्स में करते रहेंगे, अगर आप इसी रेट के उपर हैंगे, तो डेफिनिट्टी आपके भार बास पिर इसी रेंड के क्लाइंट्स आएंगे, अपना रेट बढाएं और अपने क्लाइंट्स को कुछ रीजन देंगे ऐसे क्यों देने तो फिर एक्स्ट्रा मांट क्यों देएंगे जो मार्किट को अपर आपके पास पांसे जाड ऑट लॉडॉर्स के बी प्राजेक्स हा सकते हैंगे तो तेंक यू मछ वाचिछ वाचिक्छ फॉर वचिंग तो लाइक कर देंगे वीडियो लाइकर करें and I will see you in the next video. Allah Hafiz.